हेलो दोस्तों, welcome to the YouTube channel GCA। आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे Consignment Accounting के बारे में। तो आइए चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं इस चैप्टर के बारे में। Consignment Accounting में जनरली एक पर्सन किसी दूसरे पर्सन को गुड्स भेजता है for the purpose of sale, और जिसको गुड्स मिला है जो उस गुड्स को बेचेगा वो जनरली गुड्स भेजने वाले से कुछ कमीशन चार्ज करता है। तो इन्हीं की हमें यहाँ पर Accounting पढ़नी है। इसको हम लोग एक एग्जाम्पल से यहाँ पर समझते हैं। मान लीजिए मिस्टर ए है जो कि दिल्ली में रहते हैं और इन्होंने अपना कुछ गुड्स भेजा है मिस्टर बी जो कि यूपी में रहते हैं उनको for the purpose of sale. तो यहाँ पर दो पार्टीज़ हो गए, एक तो गुड्स को भेजने वाला और एक गुड्स को रिसीव करने वाला। जो गुड्स को भेजता है उसको हम लोग कंसाइनर बोलेंगे और जो गुड्स को रिसीव करके फिर बेचेगा उसे हम लोग यहाँ पर Consignee बोलेंगे। जब कभी भी कंसाइनर गुड्स को भेजता है तो उस गुड्स का डिटेल भी भेजेगा, जैसे कि कितनी क्वांटिटी है, कितना प्राइस है और कितने में उसे सेल करना है। तो इसको हम लोग बोलते हैं परफॉर्मा इनवॉइस, जो कंसाइनर Consignee को भेजता है। जब कभी भी कंसाइनर Consignee को गुड्स भेजेगा तो उसके साथ एक परफॉर्मा इनवॉइस भी भेजेगा। अभी गुड्स सेल नहीं किया गया, केवल भेजा गया है, इसीलिए गुड्स को भेजने वाला ही गुड्स का मालिक कहलाएगा, उसको हम लोग प्रिंसिपल बोलेंगे। और गुड्स का जो रिस्क है वो भी उसी के ऊपर रहेगा, मतलब कंसाइनर के पास ही गुड्स का रिस्क रहेगा क्योंकि अभी गुड्स का ओनरशिप ट्रांसफ़र नहीं किया गया है। यहाँ पर जो Consignee है वो एक तरह से एजेंट का काम करता है और इसकी जो ड्यूटी है वो ये है कि गुड्स को सोल्ड करेगा। उसके बाद गुड्स को बेचने से रिलेटेड अगर कोई खर्च आया तो ये खर्च मिस्टर ए से कलेक्ट करेगा, मतलब काट लेगा। और साथ में अगर कोई कमीशंस की बात है, जिस भी प्रकार की कमीशन की यहाँ पर बात है, तो वो कमीशन भी ये चार्ज करेगा मिस्टर ए से और उसके बाद जो कुछ भी पैसा बच जाएगा वो पैसा मिस्टर ए के अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देगा। तो इसको सेटलमेंट बोलेंगे और इसी को हम लोग अगर इसका डिटेल बनाया जाए तो इसको हम लोग बोलेंगे अकाउंट सेल। तो ये जो प्रोसेस है ये कंसाइनमेंट का प्रोसेस है, इसी की हम लोगों को इस चैप्टर में पूरे अच्छे से Accounting पढ़नी है। तो इसमें दो पार्टीज हो गए, एक कंसाइनर और एक Consignee. तो हम लोग देखते हैं अब कि कंसाइनर के बुक में कौन-कौन सी Accounting होती है। Accounting in the books of consignor. Consignor के बुक में जनरली आपको जर्नल एंट्रीज और एक Consignment Account जो कि मेन अकाउंट होगा, प्रॉफिट निकालने के लिए बनाया जाता है। इसके बाद Consignee Account जो कि पर्सनल अकाउंट होगा, इसमें ये देखा जाएगा कि Consignee के ऊपर कितने पैसे रहते हैं और कितना गुड्स उसके पास बच गया है या जो कुछ भी है बैलेंस उसके ऊपर। और इसमें दो मेन वर्किंग नोट आते हैं, जैसे कि Valuation of Closing Inventory और Calculation of Consignee Commission. इसी दो वर्किंग नोट के ऊपर पूरा का पूरा ये टॉपिक आपका डिपेंड करेगा, मतलब Consignment Account इसी दो वर्किंग नोट से आपका बन जाएगा, इसलिए आप इन दो वर्किंग नोट को बहुत अच्छे से पढ़ना। कंसाइनर के बाद अगर Consignee की बात करें कि Consignee के बुक में कौन-कौन से अकाउंट बनते हैं, तो एक तो जर्नल एंट्रीज बनेगा, दूसरा Consignor Account बनेगा और सेम वर्किंग नोट जैसे Consignee, कंसाइनर के बुक में बनता है।
अब बात करते हैं जर्नल एंट्रीज की कि journal entries in the books of consignor. तो जनरली कंसाइनर के बुक में एक सिंपल जर्नल एंट्रीज की बात करें तो जो पहला जर्नल एंट्रीज है वो गुड्स को भेजने का, दूसरा जर्नल एंट्रीज गुड्स को भेजने में जो खर्च आया उसका, और Consignee जो कुछ भी कमीशन लेगा या एक्सपेंस चार्ज करेगा उसकी एक जर्नल एंट्रीज। इसके बाद Consignee जो गुड्स को सेल करेगा उसका एक जर्नल एंट्रीज, और देन हम लोग प्रॉफिट और लॉस निकालेंगे तो उसका जर्नल एंट्रीज एक आपको बनाना है। यहाँ पर एक नॉमिनल अकाउंट खोला जाएगा जिसका नाम होगा Consignment Account, और इसी अकाउंट के डेबिट में आपको सभी खर्चे लिखने हैं और क्रेडिट में आपको इनकम लिखना है, और फिर प्रॉफिट और लॉस निकल आ जाएगा। ये जो दो जर्नल एंट्रीज अभी आपके सामने दिख रहा है, जैसे जर्नल एंट्रीज नंबर सेवन और एट, ये मिसलेनियस में आप डाल सकते हैं। अब आप देखिए मेन जो जर्नल एंट्रीज है वो वन से लेकर सिक्स तक है, तो इसके आधार पर आपको एक लेजर बनाना है। उस लेजर का नाम होगा Consignment Account, और जिससे हमें प्रॉफिट और लॉस निकालना है। तो Consignment Account का फॉर्मेट कुछ इस तरीके से रहेगा। आप इसमें ध्यान रखिएगा कि केवल पांच ही बातें हम लोग जनरली लिखते हैं और उसी से हमें प्रॉफिट या लॉस निकल कर आ जाता है। डेबिट साइड में तीन मेन बातें कि कितने का गुड्स भेजा है और कंसाइनर का क्या खर्चा है गुड्स भेजने का, और Consignee के क्या क्या एक्सपेंसेज हैं। क्रेडिट साइड में आपको ये लिखना होता है कि Consignee ने सामान कितने में बेच दिया और उसके पास जो स्टॉक बच गया है, जो सामान नहीं बिका है, वो उसकी वैल्यू क्या है। इन पांच बातों को आप लिखेंगे तो उसके बाद प्रॉफिट या लॉस आसानी से निकल कर आ जाएगा। अगर प्रॉफिट आएगा तो आपको डेबिट में लिखना है और अगर लॉस आएगा तो आपको क्रेडिट में लिखना है, मतलब बैलेंस करके इस अकाउंट का प्रॉफिट या लॉस निकल कर आएगा। अब बात कर लेते हैं हम लोग कि कमीशन कैसे करके हम लोग निकालते हैं और कमीशन कितने तरह के होते हैं इसके ऊपर। जनरली तीन तरह के कमीशन होते हैं जो एक Consignee को मिल सकता है। जो पहला है वो सिंपल सा कमीशन है जो सेल्स पे निकाला जाएगा, जैसे कि पाँच परसेंट चार परसेंट जो भी कमीशन होता है, तो जो टोटल अमाउंट होगा सेल का उसका आप वो परसेंट निकाल सकते हैं, उसको हम लोग ऑर्डिनरी कमीशन बोलते हैं। लेकिन एक स्पेशल कमीशन होता है that is called dealt credit commission, जहां पर Consignee ये कहता है कि मैं उधार बेचता हूं लेकिन अगर बैड डेट्स होगा तो वो मेरा होगा, तो ऐसे केस में डेल्ट क्रेडिट कमीशन जो थोड़ा ज़्यादा होता है नॉर्मल कमीशन से, और वो ग्रॉस सेल पे निकाला जाता है। जो तीसरा कमीशन है उसको हम लोग ओवरराइडिंग कमीशन कहते हैं। अगर Consignee ये कहता है कि मैं एक नॉर्मल प्राइस से इसको अबव प्राइस पे बेच दूंगा, तो ऐसे केस में जितना भी अबव प्राइस पे वो बेचेगा उसका एक स्पेसिफिक कमीशन निकाला जाता है, उसको हम लोग कहते हैं ओवरराइडिंग कमीशन। इस इन सभी कमीशंस को और भी डिटेल में हम लोग अगले पार्ट में डिस्कस करेंगे, अभी फ़िलहाल आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं कि Closing Stock की वैल्यूएशन कैसे होती है। तो Closing Stock की वैल्यूएशन में केवल तीन चीज़ों को आपको ऐड करना है, तो उसके बाद Closing Stock की वैल्यूएशन बहुत आसानी से हो जाती है। इसमें आपको ध्यान रखना है कि actual value of goods not yet sold, उसके बाद कंसाइनर का प्रोपोर्शनेट एक्सपेंस और Consignee का प्रोपोर्शनेट एक्सपेंस आपको यहाँ पर डालना है। ये प्रोपोर्शनेट एक्सपेंस क्या होता है इसको अभी हम लोग एक एग्जांपल से समझ लेंगे, जिससे आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। तो मैं ऐसा करता हूँ, आपके सामने एक क्वेश्चन रखता हूँ जिससे आपको ये बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा।
आइए एक बेसिक सा क्वेश्चन देखते हैं। मिस्टर ए जो कि दिल्ली से हैं, इन्होंने एक लाख रुपए का सामान भेजा है मिस्टर बी को जो कि यूपी में है। यहाँ पे भेजने का जो एक्सपेंस है वो एक हज़ार रुपया है ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस, और जब गुड्स यूपी रीच कर गया तो मिस्टर बी ने आठ सौ रुपया स्पेंड किया है कैरेज पे और पाँच सौ रुपया खर्च किया है लेबर पे, और गोडाउन का जो रेंट है मिस्टर बी पे कर रहे हैं पाँच हज़ार रुपया। एटी परसेंट गुड्स को भेज दिया गया एक लाख चालीस हज़ार में, तो अब प्रोपोर्शनेट देखा जाए तो ट्वेंटी परसेंट गुड्स बचा हुआ है। मिस्टर बी ने सारा का सारा ड्यू जो है मिस्टर ए को भेज दिया और पाँच परसेंट कमीशन भी चार्ज किया है। तो इस क्वेश्चन में अगर हम लोग बात करें कि मिस्टर ए के बुक में क्या-क्या बनेगा, तो एक तो जर्नल एंट्रीज बनेगा, दूसरा Consignment Account बनेगा और उसके बाद आपको Consignee Account बनाना होगा एंड दो वर्किंग नोट तो करना ही होगा। इस क्वेश्चन में मिस्टर ए कंसाइनर है, मिस्टर बी Consignee है और अभी अभी मैंने आपको बताया कि journal entries, consignment account, consignee account और ये वर्किंग नोट आपको करना होगा। बात करते हैं कि Consignment Account, तो अभी मैंने आपको पहले ही बताया था कि Consignment Account में जनरली हम लोग पांच बातों को ही लिखते हैं, तो फॉर्मेट वही रहेगा। फॉर्मेट मैं आपके सामने पहले रख देता हूँ, यही फॉर्मेट रहेगा। इसमें पहली चीज़ लिखेंगे कि गुड्स कितने का भेजा गया, दूसरा गुड्स को भेजने वाला यानी कि कंसाइनर का एक्सपेंस लिखेंगे, उसके बाद Consignee ने क्या-क्या खर्चे लिए हैं उसको हम लोग लिखेंगे, Consignee का एक्सपेंस भी हम लोग लिख देंगे, मतलब कमीशन एक्सपेंस सब कुछ लिखने के बाद क्रेडिट साइड में Consignee ने जो सामान बेचा है वो वैल्यू लिखेंगे और Consignee के पास जो स्टॉक बचा हुआ उसकी वैल्यू को हम लोग यहाँ पर लिखेंगे एंड then Consignment Account को बैलेंस करेंगे तो आपका प्रॉफिट या लॉस इसमें निकल कर आ जाएगा। अब बात करते हैं कि वर्किंग नोट की कि कमीशन कैसे निकालेंगे। तो इस क्वेश्चन में तो कमीशन बहुत ही सिंपल है, आपको एक लाख चालीस हज़ार का पाँच परसेंट निकालना है, लेकिन अदर क्वेश्चन में इतना आसान नहीं होगा, थोड़ा सा ट्रिकी रहता है। Valuation of Closing Stock की बात करते हैं तो ट्वेंटी परसेंट गुड्स बचा हुआ है, इसीलिए एक लाख का ट्वेंटी परसेंट आप निकाल दीजिए और प्रोपोर्शनेट मतलब ट्वेंटी परसेंट आपको लेना है। कंसाइनर का सब खर्चा आप लेंगे, लेकिन Consignee का केवल वही खर्च लेंगे जो उसके गोडाउन पहुंचने तक में हुआ है। तो यहाँ पर गोडाउन पहुंचने तक में आठ सौ और पाँच सौ रुपये हुए हैं, तो उसी को आपको केवल लेना है। ये तीनों खर्चों को आप यहाँ पर जोड़ दीजिए तो ये बीस हज़ार चार सौ साठ आया। इसको फिर आप इस Consignment Account में आप पुट कर दीजिए सभी वैल्यू को, मैं आपको करके दिखा देता हूँ। तो फिर आपका Consignment Account प्रॉपरली बन जाएगा। ये आपने पुट कर दिया, जैसे एक लाख का सामान भेजा गया था, एक हज़ार Consignee का खर्च हुआ था कंसाइनर का, और एक जो Consignee के जो खर्चे हैं वो हैं पाँच सौ, आठ सौ, पाँच हज़ार और सात हज़ार। कमीशन जो है सात हज़ार था, तो इन सबको आप लिख दीजिए। क्रेडिट साइड में सेल प्राइस लिख दीजिए और उसके बाद अनसोल्ड स्टॉक की जो वैल्यूएशन हम लोगों ने निकाली थी बीस हज़ार चार सौ साठ, ये लिख दीजिए। एंड then आप इस अकाउंट को बैलेंस कीजिए तो जो भी प्रॉफिट आएगा तो उसको डेबिट में लिखना है, अगर लॉस होगा तो क्रेडिट में लिखना है।
बात करते हैं कि बी का पर्सनल अकाउंट कैसे बनेगा। तो बी ने जितने का सामान बेचा है उसको आपको डेबिट में लिखना है। एक तरह से ये डेटर अकाउंट है। और बी ने जितने भी एक्सपेंसेस चार्ज किए हैं, जैसे कि वो लेबर चार्ज करेगा, कैरेज को भी आपसे लेगा, उसके बाद गोडाउन का रेंट लेगा और कमीशन लेगा, तो ये सब उसको दे देना है। और उसके बाद जो भी बैलेंस बचेगा वो ये हम लोग मानेंगे यहाँ पर कि मिस्टर बी ने मिस्टर ए के अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया। तो इस तरीके से कंसाइनी का अकाउंट बनता है। लेकिन ये तो बेसिक सा क्लास था कंसाइनमेंट का, लेकिन नेक्स्ट क्लास में हम लोग थोड़ा सा डीप इसके बारे में जाएंगे, मतलब कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चंस को Consignment Account के करेंगे, तो उसमें आपको अच्छा सा कमीशन निकालना और Valuation of Closing Stock के कुछ ट्रिकी क्वेश्चंस मैं आपको कराऊंगा। तो आज की इस वीडियो में आप इतना ही कीजिए और बेसिक बातों को आप नोट डाउन कर लीजिए। नेक्स्ट क्लास में फिर हम लोग आगे करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for Watching the video. और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please like the video and share it with your friend. Thank you so much. Good bye.